कि यह इसके अंदर का रास्ता यह कुछ इस तरह से दिखता है कब्र है यह सारे कब्र है इस टॉम की इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी यहां इस टॉम को देखने के लिए आप आते हैं तो चिराग दिल्ली उतरिया मैट्रो स्टेशन गेट नंबर 5 से बाहर निकल के यहां इस तरह से साथ सो मीटर कड़ी डिस्टेंस पड़ता है वहां आप आके पैदल आ सकते हैं इसमें चोटी चोटी गलिया है तो आप पूछ के भी आ सकते हैं हालाकि मैंने पूछा तो उन्होंने बताया नहीं उनको कंफर्म नहीं पता था इस वज़ए से यह कुछ इस तरह क का दिखता है तॉम तो आप देख सकते हैं और मैं अंदर जाता हूं तो यह कुछ इस तरह का दिखता है ओपर का इस्टेक्चर आप देख सकते हैं इसके और मना पो टारलोक यह जो पाया होता था उस जमाले में जोभी हुआ करता था तो उस तम में यह बाइस से बना जाता था पत् gathered, पत्थरू ना ओचाटे इसको किया जाता था यह है में कबर जो बहलोल लोधी की है और यह उनके वाइफ की कबर है और यह उनके बेटे की कबर है यह सियोर नहीं है यह वाइफ की कबर है यह सियोर है और यह गुमबट टाइप का बना हुआ उपर में अब देख सकते हैं यह कि अगर मैं इनके बारे में बता दूँ यह बहलोल लोधी के बारे में तो 1443 में यह फर्स्ट बैटल लड़े थे और 1447 में और 1451 में जो बैटल जीते थे यह उनका मख़रा है और इनको बोला कंडिशन अच्छी नहीं है कि बहुत ज्यादे ही खराब हो चुकिया इसकी कंडिशन है कि यह इसका बाहर का इस्टेक्चर है जो आप देख सकते हैं कि यह कुछ पीछे का इस्टेक्चर है यह बहलों लोदी वाले अब कुछ भाई साइब खेल ले इसमें कि यह जो है सेड़ी ऊपर जाने का मैं देखता हूँ ऊपर जाके क्या है आप उपर जाने का यह रास्ता है यह टॉन देखता है ओ भाई यह कुछ इस तरह से दिखता है कि इस तरह से दिखता है का है अब है इस टॉम को मेंटें नहीं किया जाता है काफी ज्यादा गंदगी है इस टॉम में अभी अभी साफ सफाई नहीं किया गया है इस टॉम में तो आप देख सकते हैं इसको